हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में CONCORD कंट्रोल सिस्टम्स IPO के सेकंड डे के SUBSCRIPTION के बारे में। तो दोस्तों आज दूसरा दिन था कॉनकॉर्ड का, कल याद रखिएगा आखिरी दिन रहने वाला है। तो दो दिन के अंदर कितना ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिला है उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। डेफिनेटली एक बहुत अच्छे कमेंट्स भी आते हुए देखने को मिलते हैं कि सर अगर मार्केट की वॉलेटिलिटी है और ग्रे मार्केट सही है लेकिन उसके बावजूद क्या रिस्क रहता हुआ देखने को मिलता है उसके बारे में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। डेफिनेटली बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्केट की वॉलेटिलिटी के साथ ही हमको ध्यान रखना पड़ता है कि पैसा लगाना है या नहीं लगाना है, इसीलिए ये वीडियो जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है एस एम ई इस वाले IPO के लिए। तो डेफिनेटली पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। So friends, Concord control systems basically Indian railways के लिए आपको ज़्यादातर काम करती हुई देखने को मिलती है, जिसमें आप कह सकते हैं कि uh, जो कामकाज रहता हुआ देखने को मिलता है कंपनी का, uh, वो बेसिकली आपको जैसे चार्जर्स हो जाते हैं जिसमें लगाने को मिलते हैं उस प्रकार का काम करती हुई देखने को मिलती है। पूरे कंपनी की डिटेल वीडियो में हमने ऑलरेडी बात कर रखी है, बट मोस्टली इनके सब जो सबसे बड़े क्लाइंट है वो इंडियन रेलवेज है, जिनके ऊपर इनकी हैवी डिपेंडेंसी है वो डेफिनेटली है। बाकी बहुत सारे दूसरे भी है लेकिन ज़्यादातर वही अगर आप देखने को मिलेगा। अब इस IPO के बारे में बात करें तो डेफिनेटली दोस्तों आज सेकंड डे है वो खत्म होता हुआ देखने को मिल गया। याद रखिएगा कल आखिरी दिन रहता हुआ देखने को मिलेगा। पचपन रुपये के प्राइस बैंड के साथ कंपनी अपने इशू को लेकर आई है। दस रुपये की फेस वैल्यू है, ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है, मात्र आठ करोड़ का आपको देखने को मिलेगा। B S E S M E दोनों पे लिस्ट होता, B S E S M E पे लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा, एन एस ई पे लिस्ट होता हुआ देखने को नहीं मिलेगा, ये इंपॉर्टेंट बात है। और दो हज़ार का लॉट साइज है, ये बात भी इंपॉर्टेंट है। अब पहले दिन के दोस्तों SUBSCRIPTION के ऊपर बात करें तो दोस्तों यही कह सकता हूँ कि इशू को पहले दिन एक बहुत शानदार SUBSCRIPTION मिला, पैसा काफ़ी बढ़िया आता हुआ देखने को मिला। सी एक बात ज़रूर है कि ये आठ करोड़ का इशू है तो आठ करोड़ का इशू भरने में कोई ज़्यादा बड़ा टाइम लगता नहीं है, लेकिन दोस्तों पैसा आना भी तो इंपॉर्टेंट है। अब अगर आप इसको देखेंगे जो डिस्ट्रीब्यूशन है क्यू आई बीज, एन आई एस और रिटेलर्स के बीच में, वो कुछ इस प्रकार है कि क्यू आई बीज को करीबन 3.94 करोड़ के शेयर्स ऑफर किए गए, यानी 49%। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा एक करोड़ के एन आई एस को, रिटेलर्स को दो करोड़ छिहत्तर लाख के, यानी रिटेलर्स को आप शेयर्स देखिए मात्र कितने, पाँच लाख दो हज़ार, एन आई एस को दो लाख सोलह हज़ार, क्यू आई बीज को सात लाख सोलह हज़ार। तो डेफिनेटली शेयर्स कुल मिला के दोस्तों जो टोटल ऑफर किए गए हैं वो fourteen lakh thirty four thousand के, जो टोटल मिला के seven point eight nine crore की इसकी वैल्यू है। बाकी जो है वो कंपनी अपने एंकर से जुटा लिया। और पहले ही दिन जो SUBSCRIPTION निकल के आया almost close to ten times का, वो I think बहुत शानदार था। दस टाइम सब्सक्राइब होना ऑलमोस्ट फर्स्ट डे, वो बढ़िया कहा जाता है, बढ़िया माना जाता है। एंड मोस्टली आप एक्सपेक्ट भी करते हैं कि पहले दिन क्यू आई बी की तरफ से तो पैसा आता हुआ देखने को मिले, मिलेगा ही ना। एन आई एस ठीक है, पहले दिन पाँच टाइम सब्सक्राइब किया, रिटेलर्स डेफिनेटली फर्स्ट डे से आपको लगाना चालू करते हैं, twenty four point six eight times first day retailers ने लगा दिया एंड कुल मिला के nine point five nine times subscribe हो गया। अब सेकंड डे का SUBSCRIPTION समझिए कितना चौंकाने वाला है।
तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो क्यू आई बीस, क्यू आई बीस ने कुल मिला के second day two point three zero times तक भरा है। अब मान के चलिए ये आखिरी दिन लगाते हुए देखने को मिलेंगे। एन आई आईज जो कल तक ऑलमोस्ट फाइव टाइम्स के आसपास सब्सक्राइब करके बैठे हुए थे, आज thirty eight point nine zero times. तो एन आई एस का पैसा तो आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है। Second day thirty eight point nine zero times तक एन आई एस ने पैसा लगा दिया है, क्यू आई बीज ने two point three zero times. First second day दोस्तों क्यू आई बीज जो है वो पैसा आपको लगाते हुए देखने को मोस्टली नहीं मिलते हैं। हाँ, उससे पहले एक बार एक लॉट क्वेश्चन का वो आंसर दे दूँ। याद रखिएगा इसमें 2000 का लॉट है, तो आपको ऐसा नहीं कि आपको जो 2000 का लॉट मिलेगा ना, आपको लॉट बाय लॉट बेचना पड़ेगा। आप ऐसा नहीं कि अगर आपको ipo मिल जाता है तो आप चाहे तो इसको मैं 200 शेयर बेचूँ, 300 शेयर बेचूँ, नहीं। देखिए एस एम ईज़ के अंदर जो ट्रेडिंग होती है बेसिकली वो लॉट बाय लॉट होती है। यानी अगर आपके पास 2000 का लॉट आता हुआ देखने को मिलता है तो आपको 2000 के 2000 शेयर्स एक साथ ट्रेड करने पड़ेंगे, अदरवाइज आप शेयर सेल आउट नहीं कर सकते हैं। ये बात इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं दोस्तों रिटेलर्स के बारे में। तो पहले दिन दूसरे, अ, दूस-, पहले दिन टोटल मिला के 25 टाइम्स के लगभग सब्सक्राइब किया। सेकेंड डे आप अगर फिगर को देखना चाहेंगे तो आप खुद चौंक जाएंगे, 103 टाइम्स। जी हाँ, 103.20 टाइम्स आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे रिटेलर्स ने पैसा लगा दिया है। अब सब्सक्रिप्शन इस प्रकार का है तो allotment के चांसेस आप समझ लीजिए, हर 103 में से एक जने को मिलना तो बहुत मुश्किल चांसेस है, डेफिनेटली बहुत मुश्किल से मिलता हुआ देखने को मिलेगा। सेकंड डे अगर आप फर्स्ट डे का कंपेरिजन करेंगे सेकंड डे से तो ऑलमोस्ट 4 टाइम्स ज़्यादा पैसा आता हुआ देखने को मिला है आज। तो ये अपने आप में दिखाता है कि देखिए कंपनी अच्छी है, कुछ फ्लॉज हैं, कुछ बहुत बढ़िया चीज़ें हैं, लगातार ग्रोथ दिखाती हुई देखने को मिल रही है कंपनी, वो अपने आप में एक बहुत शानदार बात है। एक फ्लॉ सबसे बड़ा क्या है कंपनी को लेकर कि इनकी हैवी डिपेंडेंसी है इंडियन रेलवेज़ के ऊपर। वो अकेले क्लाइंट्स नहीं है, लेकिन वो सबसे बड़े क्लाइंट्स हैं जो सबसे ज़्यादा मेजर रेवेन्यू में कंट्रीब्यूशन करते हैं इस कंपनी का। तो ये अपने आप में देखिए कुछ अच्छी बात है, कुछ नेगेटिव पॉइंट है। कुल मिलाकर दोस्तों ये जो ipo subscribe होता हुआ देखने को मिला है वो है 43.13 टाइम्स दो दिन के अंदर। कल आखिरी दिन होगा। अब इस ipo के अंदर अप्लाई करें नहीं करें, मेरी राय क्या है? मेरी राय तो देखिए सिंपली यही है कि इसी कंपनी अच्छी है और अगर आपको सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए लगाना है तो लिस्टिंग गेन के लिए आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बट यही कहूँगा कि आप लिस्टिंग गेन के दिन ही बेच दीजिएगा। आप समझिए शेयर्स कितने कम है, और ऐसा नहीं है कि देखिए सारे एक दिन में ट्रेड होते हुए देखने को मिलेंगे, वॉल्यूम्स बहुत कम होती है, ठीक है। तो आपको जल्दी जल्दी आपको अपने शेयर्स को बेचना पड़ता है, तब जाके देखिए आप, because सी समझिए आपको मुनाफा मिल जाता है तो आपको एस एम ईज़ के अंदर तो मैं आपको सलाह दूंगा कि बांध लेना चाहिए। अब लॉन्ग टर्म का आपका व्यू यहाँ से आने वाले 10 से 15 साल का है तो मैं आपको कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन अगर आपका व्यू ही छोटा सा है कि एक महीने के अंदर मुझे बेचना है तो एक महीना भी आप ज़्यादा वेट मत करिए, because उस समय आपको बायर्स मिले ना मिले। एस एम ईज़ में दिक्कत क्या होती है सबसे बड़ी कि आपको आगे बायर सेलर्स की दिक्कत हो जाती है। कभी कभार क्या होता है जब अप-, अ, यहाँ पे स्टॉक में सेलर्स नहीं मिल पाते हैं, कभी कभार ये होता है कि बायर्स नहीं मिल पाते हैं, तो ये अपने आप में देखिए बेसिकली दिक्कत है जो हमेशा देखिए देखी जाती है एस एम ईज़ में। वो एक हाई रिस्क है, उसके अलावा कोई बड़ा रिस्क आपको देखने को नहीं मिलेगा। अभी इसकी ग्रे मार्केट के ऊपर अगर बात करें तो दोस्तों अभी कॉनकॉर्ड की जो ग्रे मार्केट चल रही है वो करीबन थर्टी वन रुपीज़ चल रही है, छप्पन परसेंट। अब जो क्वेश्चन पूछा गया था मुझसे कि मार्केट्स नीचे आते हुए देखने को मिल रहे हैं अनडाउटेडली, तो क्या इस समय एस एम ईज़ में लगाना या फिर ऐसे I P O में लगाना जिसकी पचास परसेंट के आसपास चल रही है ग्रे मार्केट, क्या सही रहेगा? तो डेफिनेटली सी रिस्क बहुत रहेगा। मैं पहले भी कहता आया हूँ कि देखिए एस एम ईज़ इशू के अंदर ही बहुत रिस्क है, तो अगर आप नहीं लगाते हैं तो इसमें कोई बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। ये ज़रूर मैं नहीं कह सकता कि देखिए पूरा पचास का पचास परसेंट उड़ जाएगा, नहीं, लेकिन ये हो सकता है कि थोड़ा बहुत कम मिले, राइट। ये कोई एक बहुत चांसेस रहता है। दूसरी बात क्या है कि एस एम ईज़ के अंदर सिर्फ वही लोग लगाए जो थोड़ा सा रिस्क उठा सकते हैं। अगर आप रिस्क उठा सकते हैं तभी लगाइए, बिकॉज याद रखिएगा इसमें जो लॉस और प्रॉफिट के नंबर्स निकल के आते हैं ना, वो काफ़ी हाई हो जाते हैं, तो उसका एक अपना एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। तभी लगाइए कि आप अगर हाई रिस्क लगा सकते हैं, राइट, उसके अलावा मत लगाइए, बिकॉज इसमें याद रखिएगा वन लाख से प्लस का लॉट होता है और वो वन लाख से प्लस का लॉट में जब फ़ायदा होता है तब भी बहुत अच्छा होता है, नुकसान होता है तब भी बहुत अच्छा होता है। तो ये बात बेहद इंपॉर्टेंट जो आपको समझना है। अगर आप मेरी ऑडियंस है तो मैं आपको हर चीज़ बताऊंगा, डेफिनेटली उसके मैं ज़्यादा कोई बात नहीं करता है, लेकिन ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरी बात क्या है कि आप हमेशा खुद की स्टडी करिए, कोई से भी S M E I P O, main line I P O कुछ भी हो, मेरे कहने पे भी मत लगाइए। मैं आपको ये कहूँगा आप अपनी खुद की स्टडी करिए, कंपनी को थोड़ा सा समझिए, कंपनी के फंडामेंटल्स को देखिए, एनालिसिस करिए, उसके बाद आपको अगर ग्रोथ लगती है तो डेफिनेटली उस इशू के अंदर अप्लाई करिए, वरना मत करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यही अपना आप में एक इंपॉर्टेंट बात है। और वैसे भी एस एम ईज़ में बहुत रिस्क होता है, मेन लाइन में तो बहुत कम रिस्क होता है। मेन लाइन में तो डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पे सलाह सही रह जाती है, बिकॉज याद रखिएगा वहाँ पर एक वॉल्यूम जो है वो दिक्कत नहीं है, यहाँ पे वॉल्यूम दिक्कत है कि शेयर्स को ट्रेड हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे, उस प्रकार से कि कोई मुझे दो हज़ार शेयर एक साथ बेचने पड़ेंगे तो मेरे पास दो हज़ार का सामने बायर बैठा है ना, बायर मतलब उस दिन वो मिल जाएगा, फर्स्ट ट्रेडिंग जिस दिन होगी इसकी उस दिन तो मिल जाएगा, लेकिन उसके बाद का अपने आप में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो समझना पड़ेगा। तो ये बात बेहद इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। आपने इस एस एम ई इशू के अंदर लगाया नहीं लगाया कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you friends watching this video.